देश में चल रहे राजनीतिक उथल-पुथल में अब Bollywood भी काफी सक्रिय रहता है। अब Bollywood के लोग भी खुलकर देश के सभी बड़े मुद्दों पर अपनी राय रखने से हिचकिचाते नहीं हैं। इन्हीं में से एक है Music Director Vishal Dadlani, जो कि एंटी सीएए कैंपेन का हिस्सा रहे और उस दौरान उन्होंने काफी बढ़ चढ़कर इस आंदोलन में हिस्सा लिया। कई बार वो आम आदमी पार्टी के लिए कार्यक्रम कर चुके हैं और अक्सर अरविंद केजरीवाल की तारीफ के पुल बांधते रहते हैं। आपको बता दें, Vishal Dadlani फिलहाल इंडियन आइडल शो को जज भी कर रहे हैं। इसी दौरान अपनी गलत जानकारियों के चलते वो सोशल मीडिया पर ट्रोल हो गए। दरअसल इस शो को जज करते समय एक प्रतियोगी ने ऐ मेरे वतन के लोगों गाना गाया, जिसको ओरिजिनली Lata Mangeshkar ने गाया था। इस गीत को सुनकर विशाल ने कहा कि इस गीत को Lata Mangeshkar ने देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के लिए गाया था। ये दुनिया का एकमात्र गाना है जो ऑल टाइम हिट है। Lata Mangeshkar जैसा कोई नहीं गा सकता। इसकी धुन भी बहुत अच्छी बनाई गई है, लेकिन आपने भी अच्छी कोशिश की है। उनके इस जवाब के बाद से उन्हें सोशल मीडिया पर घेर कर उनकी कच्ची नॉलेज को लेकर उन पर कमेंट्स किए जा रहे हैं। दरअसल इस गाने को लेकर उनकी दी जानकारी एकदम गलत थी। Lata Mangeshkar ने इस गाने को उन्नीस सौ सैंतालीस में देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के लिए नहीं गाया था। इस गाने को उन्नीस सौ बासठ में गीतकार प्रदीप ने लिखा था और जिसकी धुन बनाई थी मशहूर संगीतकार सी रामचंद्रन ने, और Lata Mangeshkar ने इस गाने को गाया था। उस वक्त जब चीन से भारत को युद्ध में हार का सामना करना पड़ा था, तब भारतीय सैनिकों के मनोबल को बढ़ाने के लिए इस गाने को बनाया गया था। लेकिन Vishal Dadlani ने इस गाने को लेकर एक अलग ही बात बताई जो पूरी तरह से बेबुनियाद थी। एक यूजर ने उन्हें पॉलिटिकल प्रोपेगेंडा फैलाने वाला बताकर लिखा, Idiot Vishal Dadlani is claiming that the song Ae Mere Watan Ke Logo was sung by Lata ji in 1947 for Nehru. This song was first performed in 1963 in memory of Indian soldiers who died in 1962 war against China. How is Sony TV allowing such fake political propaganda? वहीं पूर्व विदेश मंत्री Sushma Swaraj के पति स्वराज कौशल ने लिखा कि लता जी का जन्म उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था और उन्नीस सौ सैंतालीस में वो महज 18 साल की थी। एक और ट्वीट में गाने का पूरा इतिहास बताते हुए स्वराज कौशल ने लिखा, Lata Mangeshkar जी ने ऐ मेरे वतन के लोगों गीत 26 जनवरी उन्नीस सौ तिरसठ को दिल्ली में गाया था। इसे कवि प्रदीप ने लिखा था। गीत को सुनने के बाद भरे गले से पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, लता बेटी तुम्हारे गीत ने मुझे रुला दिया। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।